Good morning friends, welcome to VIDYANJALI IAS. Part number 11 है, अगस्त की सीरीज चल रही है और अभी इससे पहले 10 पार्ट्स हम कवर कर चुके हैं। इससे पहले के पार्ट्स जिन्होंने नहीं देखे हैं वो इससे पहले के पार्ट्स कवर कर लें और PDF आपको telegram पर मिल जाती है, वहीं पर आपको रिवीजन क्विज़ भी मिल जाती है। जितने भी लेक्चर्स हम यहाँ पे लेते हैं उन सब के बेसिस पर आपको रिवीजन की क्विज़ वहाँ पर मिलती है telegram पर। आ, तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। Which of the following countries are part of both West Asia and GCC? कौन कौन से देश हैं जो वेस्ट एशिया का भी पार्ट हैं और गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का भी सदस्य हैं? देखो कई बार ये आपको जीसीसी के नाम से मिलेगी, वो फुल फॉर्म नहीं देते हैं, जीसीसी लिख देंगे तब भी उसका मतलब क्या होगा, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल। तो देखो इसका सदस्य कौन कौन है, कतर है, ओमान है और कुवैत है। ये जो इराक है और यमन है ये दोनों के दोनों इसके सदस्य नहीं हैं। अब मैं आपको इसको डिटेल में समझाऊंगा कि ऐसा क्या और कौन-कौन से रीजन इसके पीछे हो सकते हैं। तो आंसर हमारा हो गया बी, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है, क्योंकि 1, 2 और 3 ये तीनों के तीनों ही इसमें शामिल हैं। किसमें, जीसीसी में, और वो किसका हिस्सा भी है, वेस्ट एशिया का भी पार्ट है। तो आइए अब देखते हैं इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्स। जो जीसीसी है उसको 1981 में इस्टेब्लिश किया गया था एक एग्रीमेंट के थ्रू। और देश कौन-कौन से थे अब आप देख लीजिए, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, Kuwait, Qatar और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। तो ये जो देश हैं जितने सारे, सऊदी अरबिया वगैरह, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ये सारे के सारे सुन्नी कंट्रीज़ हैं और इनकी कभी भी इराक से तो पटती नहीं है। तो इराक तो इनका मीन्स एंटी कंट्री है। अगर हम ये देखेंगे कि जहाँ जहाँ पर ये जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, सऊदी अरबिया वगैरह होंगे वहाँ पर हमको इराक बहुत कम देखने को मिलेगा। प्लस ये जो आपका एक देश है जिसका नाम है, हम्म, देखो ये यमन, तो यमन के साथ में भी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, सऊदी अरबिया इनकी दुश्मनी है। तो इन दोनों को तो ये रख ही नहीं सकते। इराक तो पूरा शिया कंट्री है, ठीक है, वो उसको नहीं रख सकते। और इराक की दोस्ती है किसके साथ में, यमन के साथ में, तो ये दोनों जीसीसी में शामिल हो नहीं सकते। तो ये क्लियर हो जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका मैप। इसको चलो थोड़ा सा पहले स्मॉल कर लेते हैं, ठीक है। ये देखो यहाँ पर आप देखिए कि ये रही आपकी जीसीसी। अब जीसीसी में मेंबर कौन-कौन है, सऊदी अरबिया है, कुवैत है, बहरीन है, कतर है, यूएई है, ओमान है। इधर नीचे की तरफ है यमन, वो इसका मेंबर नहीं है। इधर है आपका इराक, वो भी इसका मेंबर नहीं है। तो ये आप देख लीजिए। और ये पूरा का पूरा रीजन क्या कहलाता है, इसको कहते हैं हम वेस्ट एशिया कहते हैं मोस्टली। इस पूरे के पूरे रीजन को मैं आपको आइए मैप शो कर देता हूँ।
देखो वेस्ट एशिया में जब हम बात करते हैं देश की तो कौन कौन से, Armenia, Azerbaijan, Bahrain, Cyprus, Georgia, Iraq, Israel, Jordan, Kuwait वगैरह, ये सारे बहुत सारे देश हैं। आइए मैप पर देख लीजिए आप इसे। तो देखो इधर आपका जॉर्जिया हो गया, मीन्स उधर यूरोप से नीचे वाला area, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Turkey, Syria, Lebanon, Palestine, Israel, इधर आपका Jordan, Iraq, Iran, Kuwait, Saudi Arabia, Yemen और बहरीन, ओमान और ये जो है कतर। ये सारे के सारे क्या हैं, ये पार्ट हैं आपके वेस्ट एशिया के। तो इधर तो रेड सी से कवर होता है, इधर ये मेडिटेरियन सी से कवर होता है और उधर कवर होता है ये यूरोप से। और इधर तो फिर आपका ऊपर जो बहुत सारे कंट्रीज़ हैं जिनके नाम ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ठीक है, ये सारे के सारे देश हैं। इधर फिर हम घूम करके यहाँ अपना पाकिस्तान आ जाता है, अपना क्या मतलब <laughs> इधर फिर आपका इंडिया आ जाता है, इधर आपका फिर चाइना आ जाता है और ऊपर फिर आपका रशिया, बीच में मंगोलिया। और इधर फिर आप जब आगे बढ़ जाते हैं तो आपका पड़ जाता है पैसिफिक ओशियन। यहाँ पर आपके जापान वगैरह हो गया, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया वगैरह, ये बहुत सारे देश इधर मिल जाते हैं आपको। फिर कंबोडिया, वियतनाम वगैरह इधर मिल जाते हैं हमको, ठीक है। तो ऊपर आपका यूरोप हो गया, इसके ऊपर ये रही यहाँ की जो मैप की जो लोकेशन है वो इस प्रकार से है। तो जब भी आप किसी एरिया को, एरिया की बात करें, उसको पढ़ें तो उसको ज़रूर मीन्स क्या करें, आप मैप पर ज़रूर उसको एक बार देखें कंपलसरीली। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है कि which of the following organisation publishes the ease of living index India. तो ये देखो ग्लोबल लिविंग इंडेक्स की बात नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रही है कि इंडिया का जो लिविंग इंडेक्स है उसको कौन पब्लिश करता है। तो इंडिया में जो लिविंग इंडेक्स है उसको पब्लिश करती है ministry of housing and urban affairs. ये मिनिस्ट्री है कि इंडिया में ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स को पब्लिश करती है। अब ये ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स है क्या? देखो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स की जब बात होती है तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि कौन-कौन सी ऐसी सिटीज़ हैं जहाँ पर लोगों के लिए रहना आसान है। देखो ease of living, ease means आसान और लिविंग मीन्स रहना। ऐसी एक इंडेक्स इंडिया में बनाई जाती है सिटीज़ के और जो स्टेट्स के बेसिस पर कि कौन-कौन सी सिटीज़ हैं जिन जहाँ पर रहना बहुत अच्छा है, लोगों के लिए आसान है, ठीक है। तो इसको तैयार करती है ministry of housing and urban affairs. ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें असेसमेंट होता है कि कई सारे पैरामीटर्स होते हैं कि लोगों के टैक्स की क्या सुविधा है, पानी कैसा मिलता है, रोड कैसा है, ट्रैफिक कैसा है, हेल्थ की क्या फैसिलिटीज़ हैं, वो कई सारे पैरामीटर्स यहाँ पार्क को देखा जाता है, ग्रीन स्पेस है कि नहीं, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है कि नहीं, वाटर सप्लाई, इन सब के बेसिस पर इसकी जो है लिविंग इंडेक्स को तैयार किया जाता है। बेसिकली हम देखते हैं तो क्वालिटी ऑफ लाइफ, उनकी इकोनॉमिक एबिलिटी क्या है उस शहर की और उसकी सस्टेनेबिलिटी क्या है, ठीक है, मीन्स वो कितना सस्टेन कर पाएगा और नेचर के लिए भी कितना वो ठीक है एनवायरनमेंट के जो है कंपैरिजन उसमें रिलेशन में।
ये उसकी थर्टीन कैटेगरीज हैं जिसके बेसिस पर उसको प्रिपेयर किया जाता है। उसमें एजुकेशन भी देखेंगे, हेल्थ, हाउसिंग और shelter, wash and S W M, mobility, safety, environment, recreation, level of economic development, economic opportunities, green space, green buildings, energy consumption, city का रेजिलियंस, इन सब के बेसिस पर इसको देखा जाता है। तो ये तो सत्तर परसेंट जो पैरामीटर्स हैं ये सारे हैं। अब इसमें एक चीज़ और शामिल कर ली जाती है कि वहाँ के जो लोग हैं, जो रहने वाले हैं, उनके व्यूज़ भी देखे जाते हैं कि वो अपने उस शहर के बारे में क्या उनके व्यू हैं, वो उसके बारे में क्या बताते हैं। तो इसको कहा जाता है सिटीजन परसेप्शन सर्वे भी किया जाता है कि लोग कैसा सोचते हैं इसके बेसिस पर। और जिसका एवरेज वेटेज कितना है, थर्टी परसेंट। मीन्स ये जो पैरामीटर्स हैं इनको सत्तर परसेंट वेटेज है और थर्टी परसेंट का वेटेज दिया गया है किसको, लोगों के परसेप्शन को, कि लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। देखो दोस्तों, यदि आपको कहीं भी टॉपिक, किसी भी टॉपिक में इशू आता है तो आप मुझे कमेंट में आप पूछ सकते हैं, मैं आपके डाउट्स को भी क्लियर करूंगा। सीरीज लंबी चलने वाली है, 2023 के प्री तक ये चलने वाली है। इसके बाद हम रिवीजन वगैरह बहुत सारी चीज़ें लेकर के आएंगे। चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। Question number three, consider the following statements. नीचे दिए गए जो स्टेटमेंट्स हैं वो हमें देखने हैं कि statement number one, in this economy temporary flexible jobs are, देखो इकोनॉमी में क्या टेम्परेरी और flexible jobs are common place and companies tend to toward tend toward hiring independent contractors independent contractors and freelancers instead of full time employees. ये कोई एक प्रकार की इकोनॉमी होती है जिसके बारे में बात हो रही है कि उस इकोनॉमी में टेम्परेरी फ्लेक्सिबल जॉब्स होती हैं, फ्रीलांसर्स काम करते हैं, इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर्स कॉन्ट्रैक्टर्स काम करते हैं, ठीक है, जबकि फुल टाइम एम्प्लॉय बहुत कम उसमें काम करते हैं। फुल टाइम की बजाय उनको पार्ट टाइम ऐसे करके काम दिया जाता है। और सेकंड ऑप्शन, सेकंड स्टेटमेंट क्या है, it generally uses digital platforms. Generally इसमें क्या यूज होते हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स यूज होते हैं to connect freelancers freelancers with customers to provide short term services और असेट शेयरिंग। और कस्टमर्स के साथ में उसमें एक शेयरिंग हो जाती है शॉर्ट टर्म के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर, ठीक है। तो ये कौन सी इकोनॉमी में ऐसा पाया जाता है, तो ऐसी इकोनॉमी को कहा जाता है गिग इकोनॉमी। कई बार ये न्यूज़ में आपने देखा होगा कि भाई इंडिया जो है गिग इकोनॉमी बनता जा रहा है और पूरे वर्ल्ड में ऐसा हो रहा है। तो इसका मैं आपको इजी लैंग्वेज में अगर अर्थ समझाऊं कि इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है, तो इसमें परमानेंट मेंबर्स रखने की बजाय परमानेंट एम्प्लॉयज़ रखने की बजाय क्या रखा जाता है, वहाँ पे टेम्पोरेरी रखे जाते हैं कि किसी एक प्रोजेक्ट को असाइन कर दिया, बोला भाई इतना पैसा आपको मिलेगा और इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर दीजिए। मींस जो मंथली सैलरी का सिस्टम है, ठीक है, वो सब नहीं रखा जाता इसमें। तो इसीलिए कॉन्ट्रैक्टर वगैरह, फ्रीलांसर वगैरह जो होते हैं उनके बेसिस पर उन, उनसे काम करवाया जाता है, उसको कहा जाता है गिग इकोनॉमी। जबकि एक चिंता का विषय भी है, क्यों? क्योंकि गिग इकोनॉमी में जो व्यक्ति, मैं इसको इरेज कर लेता हूँ, सपोज करो ए नाम का व्यक्ति है, यदि ये परमानेंट एम्प्लॉय है किसी संस्था का, आईओसी का, रिफाइनरी का, किसी का भी, किसी कंपनी का, तो <clears throat> इसमें व्यक्ति को बहुत सारे TA, DA, HRA, increment वगैरह सब देना पड़ता है, उसके बच्चों की फैसिलिटीज़ भी देनी पड़ती है एजुकेशन वगैरह के लिए। लेकिन जब ये कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहा है तो उस काम को ख़त्म करेगा, अपना पैसा लेगा और अलग, मीन्स इसका कंपनी में कोई सैलरी वगैरह से कोई इसका लेना देना नहीं है। तो ऐसी इकोनॉमी को गिग इकोनॉमी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, consider the following statements about state food safety index. हमें ये देखना है कि स्टेट की जो फूड सेफ्टी इंडेक्स है उसके बारे में क्या सही है। नीचे देख लीजिए यहाँ पे करेक्ट। जब भी आप आंसर सॉल्व करें, क्वेश्चन सॉल्व करें, तो you have to look about the directive words. इनको डायरेक्टिव वर्ड्स बोलते हैं कि वो क्या आपसे करेक्ट के बारे में पूछ रहा है, इनकरेक्ट पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है। सो उसके, उसको बहुत अच्छे से देखना है आपको। जल्दबाजी में आप एग्जाम हॉल में ये गलत करके आ जाते हैं, पहले हम भी करके आ जाते थे। Option A, sorry, statement number one, the report has been prepared by the NITI Aayog to measure the performance of states on food safety. देखो ये क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है, फिर से न्यूज़ में रहा है तो फिर से आया है। तो नीति आयोग इसको प्रिपेयर नहीं करता, इसको तैयार करती है फसाई, ठीक है, इसको भी बताएंगे हम, इसकी डिटेल में जाएंगे। It is biennial report which was started in 2018-19। देखो यहाँ तक तो ठीक है कि which was started in 2018-19, ठीक है कि हाँ ये 18-19 में इसको तैयार किया गया था उस दौरान में, लेकिन ये बाई एनुअल नहीं है, एवरी ईयर इस रिपोर्ट का डेटा आता है मार्केट में। तो अब देखते हैं कौन सा करेक्ट है। तो देखो भाई ना ये कोई भी करेक्ट नहीं है, क्योंकि इसको नीति आयोग नहीं फसाई तैयार करता है, और ये बाई एनुअल होने की बजाय ये एवरी ईयर आती है, एनुअल है ये, ठीक है। अब देख लेते हैं ज़रा इसका एक्सप्लेनेशन क्या है कि देखो फर्स्ट जो इसकी फूड सेफ्टी इंडेक्स थी वो 2018-19 का डेटा उसमें लिया और 2019 में 7 जून को इसको तैयार किया गया था। 7 जून को क्यों तैयार किया गया था कि इस दिन होता है world food food safety day, ठीक है, विश्व जो है भोजन की सुरक्षा का दिवस जो होता है वो 7 जून को होता है। तो एक फैक्ट आपको यहाँ पर और मिला कि वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब होता है, तो ये होता है सेवन्थ जून को। आप पेन कॉपी लेकर के भी बैठा करें तो आपको मतलब जब आप नोट डाउन कुछ ना कुछ लिखते रहेंगे कॉपी पर तो आपको बहुत तेज़ी से चीज़ें लर्न होंगी।
अब देखो ये यहाँ पर लिखा हुआ है every year FSSAI releases the food safety state food safety index. ये इसमें होता क्या है, मैं आपको जो है इसको शॉर्ट में समझा देता हूँ कि जो फसाई है वो एक इंडेक्स जारी करती है कि भाई कौन-कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर लोग जो खाना खाते हैं, दुकानों पर खाना जो समोसे पकौड़े जो कुछ भी बेचा जाता है, फास्ट फूड वगैरह, ऐसा कोई भी फूड हो, मिठाई वगैरह कुछ भी, कैसा भी फूड, उसकी सेफ्टी को लेकर के वहाँ के जो स्टेट हैं कितना ध्यान रखते हैं, क्या उनकी टाइम पर टेस्टिंग होती है, उनकी लैब टेस्टिंग होती नहीं होती है कि नहीं होती है, उनके सैंपल वगैरह लिए जाते हैं, उन पर कार्रवाई की जाती है कि नहीं, वहाँ पर स्वच्छता का ध्यान रखा जाता है कि नहीं, सैनिटेशन का वगैरह का ध्यान रखा जाता है कि नहीं, उन सबको लेकर के ये एक इंडेक्स जारी करती है कौन, फसाई। तो उसके बेसिस पर उसकी रैंकिंग आती है। देखो ये जो जितना भी डेटा मैंने लिया है कहाँ से लिया है, फसाई की वेबसाइट से लिया है, तो ये बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक डेटा है, बिल्कुल उन्हीं की वेबसाइट से मैंने ये लिया है। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। Consider the following statements about M T C R. इसके बारे में हमें देखना है, इसका क्या नाम है, इसका एम टी सी आर का फुल फॉर्म भी इसकी पूछी जा चुकी है वन डे एग्जाम्स में, ठीक है। देखो जो CURRENT AFFAIRS होता है और बेसिक जी के होती है उसमें थोड़े से लेवल का अंतर आ जाता है, बाकी CURRENT AFFAIRS सब एक ही जगह से आती है, ठीक है। मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम, इसका फुल फॉर्म है is a multilateral export control regime, यहाँ तक बिल्कुल करेक्ट है। For nuclear weapons and chemical weapons only, no, ये ना तो कि केवल, देखो ये वर्ड लग गया, मैंने आपको कई बार बताया कि जहाँ ओनली वर्ड लग जाता है वो मोस्टली स्टेटमेंट रॉन्ग होते हैं, इनकरेक्ट होते हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि ये केवल न्यूक्लियर वेपन्स और केमिकल वेपन के लिए नहीं, अन्य चीज़ें भी इसमें शामिल हैं, अभी उसको देखेंगे हम। Statement second, currently India is the member of the missile technology control regime. हाँ, इंडिया इसका मेंबर है एम टी सी आर का, क्योंकि 2016 में इंडिया इसका मेंबर बन गया था। It is not a legally binding treaty, this is also correct, ये भी करेक्ट है क्योंकि लीगली बाइंडिंग ट्रीटी नहीं है, इसमें कॉन्सेंसस बेस्ड डिसीजन होते हैं, ठीक है, तो ये भी करेक्ट है। तो इसलिए हमारे कौन-कौन से करेक्ट हो गए, स्टेटमेंट नंबर दो और स्टेटमेंट नंबर थ्री, तो ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाता है। अब इसके बारे में देख लेते हैं कि जो एम टी सी आर है, ये जो है एक्सपोर्ट को कंट्रोल करता है, और एक्सपोर्ट किस चीज़ का कंट्रोल करता है। तो जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है, यहाँ, यहाँ पर नाम आप देख ही रहे हैं, मिसाइल टेक्नोलॉजी है, उसके कंट्रोल, उसके जो एक्सपोर्ट है उसको कंट्रोल करता है ये। इसके अकॉर्डिंग, एम टी सी आर के अकॉर्डिंग क्या है कि जो इसके 35 मेंबर हैं, इनसे बाहर ये मिसाइल टेक्नोलॉजी नहीं जानी चाहिए। कैसी मिसाइल टेक्नोलॉजी? ऐसी मिसाइल टेक्नोलॉजी जो 500 किलोग्राम से ज़्यादा वजन, मतलब, आ, 500 किलोग्राम से ज़्यादा वजन, वजन ले जा सके, वेट कैरी कर सके, और वो कम से कम 300 किलोमीटर से ज़्यादा जा सके। मीन्स ये एम टी सी आर ये कहता है कि यदि कोई मिसाइल ऐसी है जो 300 किलोमीटर से ज़्यादा दूर जा सकती है, ग्रेटर देन 300 किलोमीटर, और 500 केजी से ज़्यादा का वेट ले जा सकती है। तो ये जो 35 मेंबर हैं, ये दो ये टेक्नोलॉजी इन्हीं के पास रहनी चाहिए, किसी दूसरे के पास ये टेक्नोलॉजी ना जाए इन 35 मेंबर्स के अलावा। तो अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब वो मिसाइल हो या यूएवी हो जिसको हम ड्रोन बोल देते हैं, उसके अलावा मीन्स ऐसी कोई भी टेक्नोलॉजी जो 300 ग्राम 300 किलोमीटर डिस्टेंस और 500 केजी वेट, इन दोनों से ज़्यादा अगर कहीं पर उसकी कैपेसिटी है जाने की या वजन ले जाने की, तो वो टेक्नोलॉजी किसी दूसरे देश को नहीं दी जाएगी। ये इसका क्लियर मतलब है। अच्छा, इसमें डिसीजंस वो होते हैं कॉन्सेंसस बेस पर लिए जाते हैं, तो इसमें बाइंडिंग का कोई इश्यू है नहीं, ठीक है। It is not legally binding. UPSC ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछती है, तो ध्यान में रखिएगा। अब तो पीसीएस भी स्टैंडर्ड बढ़ा दिया है, यूपी पीसीएस हो या बिहार पीसीएस हो, ठीक है, तो उन्होंने भी अपना स्टैंडर्ड काफ़ी बढ़ा दिया है और वो भी बड़े कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछने लगे। हैंस नो प्यूनिटिव मेजर वगैरह इसमें कोई होता नहीं है। तो 2016 में इंडिया इसका मेंबर बना थर्टी फाइव फिफ्थ, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पर करेक्ट जो है क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। चलिए नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं इसकी और डिटेल। एमटीसीआर है वो 1987 में तैयार हुआ था। किस लिए? प्रिवेंट करता है export of missile capable of delivery को। वॉलेंट्री है, कोई लीगल ऑब्लिगेशन इसमें है नहीं। चौंतीस मेंबर इसमें हुआ करते थे, 34 मेंबर। इंडिया जब शामिल हुआ तो ये टोटल हो गए 35 मेंबर्स। इसकी एडवांटेजेस वगैरह क्या है कि क्रेडिबिलिटी को बढ़ाता है, लॉन्ग रेंज ब्रह्मोस वगैरह वो सब हमारी उसमें हमारे पास हैं ही, कोई बैन वगैरह लगने के चांसेस नहीं है। न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप के भी इंडिया फिर जो है मेंबर बन सकता है या बन जाता है, या कोई देश है वो बन सकता है। इंडिया इसका मेंबर अभी है कि नहीं, मैं इस पर अभी देख करके किसी दिन जब ये इश्यू मीन्स न्यूज़ में आएगा तो हम इसको भी बताएंगे कि इसका क्या इश्यू है इंडिया के साथ में, ठीक है। तो अब आपको ये देख लीजिए इस एमटीसीआर के मेंबर कौन-कौन है। इधर आपका कनाडा हो गया, यूएसए हो गया, और आपका इधर ब्राज़ील हो गया, ये भी एक देश है, अभी ध्यान नहीं आ रहा। और इधर आपका रसिया हो गया, यूरोप के कई सारे देश हो गए, इंडिया हो गया, साउथ अफ्रीका हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, इधर आपका ये देख लीजिए जापान वगैरह, ठीक है, ये भी कई सारे देश हो गए। तो ये सब सदस्य हैं किसके, एमटीसीआर के। तो आज हमने टोटल पाँच टॉपिक डिस्कस किए हैं, ठीक है, फाइव टॉपिक्स हमारे डिस्कस हो गए। डेली हम पांच टॉपिक डिस्कस करते हैं। देखो वो क्लासेस काम की नहीं होती जहाँ पर आपको एक एक दिन में बीस बीस टॉपिक CURRENT AFFAIRS के नाम पर आपको मीन्स ओवर इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है, वहाँ फिर आप कुछ लर्न रख नहीं पाते हैं। इसीलिए उतना ही पढ़ें जितना हमारे काम का है, टू दी पॉइंट पढ़ें। अब आपको क्या करना है, चैनल से जाकर के अपनी PDF डाउनलोड कर लेनी है, उसको एक बार रीड कर लेना है, Revision Quiz आपको अटैम्प्ट कर लेनी है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपके मतलब की चीज़ें इस पर हैं।
और आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। लाइक कर दीजिए वीडियो को पसंद आ रहा है तो, और शेयर अपने साथियों के साथ ज़रूर कीजिए। हमें आपके सपोर्ट की बहुत आवश्यकता है। हम एक अच्छा कंटेंट और सब कुछ प्रोवाइड करा रहे हैं। आने वाले समय में हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी ये वीडियोस, हमारे जो लेक्चर्स पहुँचें। कोई फ़ीस वगैरह ऐसा कुछ हमने रखी नहीं है, तो बाद में कभी देख स्टार्ट होगा तो कभी देखेंगे कि क्या फ़ीस वगैरह हम रख सकते हैं, वो वॉलेंट्री बेसिस पर रख सकते हैं या डोनेशन के बेस पर हम रख सकते हैं, जिससे कि हम जो है अपने सिस्टम को जो है रन करा सकें। चलिए आज के लिए दोस्तों इतना ही। कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और पाँच पाँच टॉपिक हम डेली कवर करते चले जाएंगे, तो करीब 365 डेज होते हैं, तो उतने टॉपिक हम कवर कर लेंगे और आपका CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन फिर बचने वाला है नहीं। तो चलिए आज के लिए इतना ही दोस्तों, कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।